बड़ी खबर, दीपिका पादुकोण पहुंच गई हैं NCB के दफ्तर और बड़े ही चुपचाप गुपचुप तरीके से, सीक्रेट तरीके से, अपने घर पर नहीं रुकी, कहीं और रुकी। बड़ी गाड़ी का इस्तेमाल नहीं किया, एक नॉर्मल कार, शायद उनके स्टाफ की कार होगी, उस कार का इस्तेमाल करके वो पहुंची है। कौन सी गाड़ी से आई हैं दीपिका पादुकोण? मुझे लगता नहीं कभी ऐसी गाड़ी में बैठी होंगी वो आ, पिछले कुछ सालों में, जिस जब से वो बड़ी सितार बनी, सितारा बनी है। और अपने घर पर नहीं कहाँ रुकी थी मैं आपको बताऊंगी इस वीडियो में। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दीजिए। सबसे पहले आपको दिखाती हूँ वो तस्वीर जिस गाड़ी में दीपिका पादुकोण आई हैं। <clears throat> उनके पास, दीपिका के पास बहुत सारी गाड़ियां हैं। ये देखिए, ये गाड़ी है, ये गाड़ी है जिसमें दीपिका पादुकोण आई हैं। और दीपिका पादुकोण ताज होटल जो NCB के दफ्तर के करीब ही है वहां पर रुकी थी। ये देखिए, इस तरह के इंतज़ाम जो हैं किए गए थे सुरक्षा के। जब वो आई तो सामने बैरिकेडिंग करके कोने में उनको अंदर ले लिया गया। ये वाला विजुअल, और किसी को कानों कान खबर नहीं हुई कि दीपिका पादुकोण पहुंच रही हैं। दीपिका पादुकोण अपने घर से कल ही निकल गई थी पिछले गेट से और जाकर के वो ताज होटल में रुकी थी ताकि मीडिया के जमावड़े का उनको सामना ना करना पड़े। पर अब निकलते वक्त तो दीपिका को मीडिया के जमावड़े का सामना करना ही पड़ेगा। इस वक्त डायरेक्टली होटल से आ, सभी पत्रकारों को डॉज करते हुए पहुंच गई, लेकिन पत्रकारों को उनके विजुअल मिले, मगर इससे पहले कि वो समझ पाते कि दीपिका पादुकोण आई है, उनकी गाड़ी NCB के प्रमाइस में एंटर हो गई और उनको सीधे अंदर ले जाया गया। और विजुअल्स बहुत ज़्यादा लोगों को शायद नहीं मिल पाए हैं जो मैं देख रही हूँ। अभी कैमरामैन से मेरा संपर्क नहीं हुआ है, जो मैं चैनल्स पर देख रही हूँ, कुछ खास विजुअल्स नहीं मिल पाए क्योंकि दीपिका ने बहुत ही स्मार्ट मूव किया। ये एक्सपेक्टेड था आ, क्योंकि जब मैं आ, इंडिया टीवी में थी तो हम लोग इस तरह की प्लानिंग करते थे कि वो घर पे नहीं तो और कहाँ रुक सकते हैं और वहाँ डिप्लॉय करते थे। अनफॉर्चुनेटली शायद अब सीनियर जर्नलिस्ट नहीं बचे, किसी ने डिप्लॉय नहीं किया और किसी को उनके होटल से निकलने का विजुअल नहीं मिल पाया। बहुत आश्चर्य की बात है, सबने एक बिल्डिंग के तीन गेट पे यूनिट्स लगा दी मगर होटल पे नहीं लगाई। ताज उसके बगल में है। मोस्ट लाइकली मोस्ट अंडरस्टैंडेबल चीज़ें कि वो ताज में आकर रुकेंगी आराम से, शान से। उनको पच्चीस हज़ार रुपये, तीस हज़ार रुपये क्या मैटर करते हैं, फॉर that matter दो लाख रुपए का सूट भी क्या मैटर करता है। बने रहें आप मेरे साथ लगातार, आज की पूरी कवरेज सिर्फ मेरे साथ।